Good morning children's आज हम English subject पढ़ेंगे पिछले class में मैंने आपको G से word बता रहा था आज हम H से देखेंगे word 5 words देखेंगे वो कौन-कौन से word बनते हैं आएए देखते हैं कि सबसे पहला word कौन सा बनता सबसे first word है house H O U S E house house means house हमें किस्चा से बचाता है धूब शे जार्फोर sे हमें क्याय करता है house ओgy van फिरा जो है, वो कच्च्चा house भी होता है और और पकका house होता है छीकिखेंगे दो तनका होता है कच्चा house उसको बोलते है जो कि मित्ती ब League 0 से बना हो और पका हाउस जो इत सिवेंट और आईडल से बना पता है, next word है Hat, H-A-T Hat, Hat means top bean, hat का यूज हम लोग कि करते हैं, जब हम लोग अभी कहीं धूप में जाते हैं, तो धूप से अपने आप बचाने के लिए हैट का यूज़ करते हैं या फिर अगर हम लोग कभी पिकनिक पे जाते हैं तो भी हम लोग हैट का यूज़ करते हैं ये colorful होता है कुछ हैट होता है जो round shape का होता है और कुछ अलग design का next word है hand h a a a a n d hand hand means heart हम लोग के पास कितने hand होते हैं और फिंगर उसमें टे होते हैं, हम लोग कोई भी काम किस्चे से करते हैं, हैंड से, राइट करना हो, या कुछ इट करना हो, तो हम लोग हैंड से करते हैं, किसी चीज़ को टच करना हो, या किसी चीज़ को उठाना हो, तो भी हम लोग हैंड का ही यूस करते हैं, नेक्स्ट वर्ड है, हैमर, हैमर, हैमर में हथारा, इसका यूज हम लोग कीर को दिवाल में लगाने के लिए करते हैं, या फिर इसी भी चीज़ को ठोपने के लिए करते हैं नेक्स्ट वर्ड है, हेप़ी, ह-A-P-P-Y, हेप़ी, हेप़ी मिल्स खूश हम लोग कभ हेप़ी होते हैं, जब हम लोग कहीं बुनने जाते हैं, या फिर कोई बिलेटिक समसे मिलने आता हैं तो हम लोग बहुत खूश होते हैं इन 5 words को आपको अच्छे से read करना है और अपने copy में write करना है